एक लड़की जो जापान में काम कर रही थी, वहाँ पर उसका एक बॉइफेरेंट बनता है प्रॉलम तब आता है जब अपने बॉइफेरेंट को उसने अपने फ्रेंड से मिलवाया फ्रेंड और बॉइफेरेंड में कुछ करीबिया आने लग गई थी हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको The Earthquake Bird ये 2019 की एक मिस्ट्री हॉलिवड मूवी एक्स्पेंट करने वाला हूँ ये एक बहुत अच्छी तरीके से एक्सेक्ट की हुई मूवी है तो अंतक इस वीडियो को जरूर देखेगा अगर आपको वीडियो चे लगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरूर कर देजिए अब बिना किसी देरी के एक्स्पेंशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन कैरेक्टर लूसी को देखते है जो जापान में as a translator काम करती थी वो आज काम पर आये तो उसकी फ्रेंड गएते हैं कि पुलिस को एक लटकी की बौडी मिली है वोने लगता है कि बौडी लिली की है इस बात से लूसी ज़रा डिस्टब हो गई थी लूसी से बात करने के लिए पुलिस उसे पुलिस टेशन में लेकर जाते है पुलिस ने कहा कि जिस रात लिली कायब हुई थी वो लास्ट टाइम तुम से ही मिली थी लिली ने कहा कि हम दोनों ने सिर्फ बात की थी पुलिस कहते हैं तुम अमरेल आ लेकर उसके पीछे भी गई थी Lucy ने कहा कि मैं उसकी बीचे गई थी पर मैं उसे धूण नहीं पाई Lucy को डिरेक्टि उसके बॉइफ्रेंड के बारे में पुछते हैं तो Lucy ने कहा कि अब मैं सिंगल हूँ बॉइफ्रेंड के बाद से हमें फ्लाश बैक दिखाया जाता है जब फर्स टाइम उससे मिली थी जब वो रस्ते से गुजर रही थी तो एक फोटोग्राफर विदावट उसकी पर्मीशन उसकी फोटो ले लेता है यह हमारा और एक में क्यारेक्टर है और इसका नाम है तेजी लुसी ने कहा कि इस तरीके से तुम विदावट पर्मीशन फोटो लेते हो क्या लोग इस पर गुसा नहीं होते है तेजी कहता है कि मैं कभी भी पर्मीशन नहीं लेता वरना मेरी फोटो भीगर जाती है और वेसे भी मैं लोगों की फोटो नहीं लेता वो हमेशा नेचर की फोटो लेता था पर लूसी उसे अच्छी लगी थी इसके बाद तेजी जीस होटेल पर काम करता है वहाँ पर ये दोनों डेट के लिए आते है लूसी ऐसे ही अलग-अलग टॉपिक पर बात करने की कोशिश कर रही थी तेजी कहता है हमेशा लोग उनके मन में क्या होता है ये बात कभी भी नहीं बोलते है इदर उदर की बाते करते रहते है मुझे लगता है कि हम दोनों एक दूसरे से ओनेस रह सकते है लूसी को फर्स टाइम देखते उसे फिलिंग आई थी लूसी को भी ये बात सही लगती है तेजी ने कहाँ कि अब तुमारे माइंड में चल क्या रहा है लूसी कहती कि सूप इतना अच्छा नहीं है मुझे इस डेट पर तुमारे साथ नहीं आना चाहिए था पर फिर भी मुझे तुम बहुत ही अच्छे लगे हो इसी वज़े से उसके साथ आई हुई थी ये बात तेजी को भी बहुत अच्छी लगी तेजी कहता है कि मुझे तुमारे फोटोस निकालनी है इसके बाद उसे घर पर लेकर आया लूसी उसकी सारी फोटोस देखती है चो बहुत ही अमेजिंग थी तेजी लुसे को कोई भी पोस करने के लिए नहीं कहता वो जैसी है वैसे बहुत ही अमेजिंग से फोटोस निकालता है अचानक से अर्थ्वेक आ गया था तो दोनों कवर में जाकर छुप जाते है जापान में वैसे भी बहुत सारी अर्थ्वेक आते रहते है इस अर्थ्वेक के बाद एक सीटी सुनाई दे रही थी तेजी कहता है कि उसी का आवाज है इसलिए इस मूवी का नाम अर्थ्वेक बर्ड है नेकसिन में हम देखते हैं कि लुसे वाइलिन का ग्लास भी करती थी तो वहाँ पर उसके फ्रेंड्स थे आज उसका पड़्डे था उसके फ्रेंड्स ने उसे गिफ्ट दिया रात में लुसी अपने एक अमेरिकन फ्रेंड्स से मिले उसका फ्रेंड्स गयता है कि एक लड़की से मैं तुम्हें मिलवाना चाहता हूँ वो चाहता था कि लुसी उसे घर ढूणने में हेल्प करें उस लटकी का नाम था लिली ये बात लुसी को जादा अच्छे नहीं लगती है क्योंकि अगर वो इस तरीके से हर एक का ख्याल रखने लग गया तो उसकी लाइफ ही नहीं रहेगी लुसी जब लिली से मिली तो बहुत ही फ्रेंडली थी उसे कहती है मुझे लैंग्वेज नहीं आती है तो इस वज़े से घर टूरना बहुत ही हार्ड है वहर एक से घुल मिल जाती थी नेक्सिन में हम देखते है कि तेजी ने लुसी की फोटोस के डेवलप किया जो बहुत ही ब्यूटिफुल लग रही थी एक दिन लुसी ने अपने फ्रेंड को तेजी के बारे में बता है फ्रेंड पुछती है क्या तुम दोनों इंटिमेट हुए लुसी कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है टेजी ने उस टाइब से लुसी पर अब तक गाम नहीं किया य्टाद जब वो लुसी के फोटो निकाल रहा था तो अपने कपड़े वो निकालने लग जाती है 안대ज़ी ने लुसीमें लुसी अपनी फ्रेंड लुसी इसमें बहुत ही ब्यूटिफुल लग रही थी लुसी ने कातो से पुछा क्या आपकी एज इतनी होगे पर आपने शादी क्यों नहीं कि कातो कहती कि मैं बहुत ही जादा एजुकेटेड हूँ इस वज़े से जाबने इस आदमियों को मैं अच्छे नहीं लगती है वैसे भी मेरे पास जादा टाइम नहीं है उसने अपनी लाइफ को अच्छी तरह के से डेवलप कर लिया था यह जब बात कर रही थी तब उनकी नी लिसीसे मिली तो यह सब उसे बता दीती है लुसी नहीं कहा हूँ कि मैं कहीं बी जाओ हमेशा डेध मेरे साथ ही होती थी है देजी ने फिर कुछ फोटोग्राप्प्स लुसी को दिखाए जब उसकी एडंकी लेथ हुई थी तभी उसने फोटोग्राप्स ही हुई थी पो म और रेंड पर वो ले लेती है इसके बाद यह दोनों रेस्टोराण पर गए लिली को यहाँ पर कॉफी ओर्डर करना भी नहीं आता था तो लुसी ने उसे सिखा दिया यह दोनों फ्रेंड्स बनने लग गई थी एक राथ जब लुसी और तेजी साथ में थे तेजी फोटोग के साथ हाइकिंग के लिए गई हुई थी वहाँ वरो तेजी के बारे में बात करती है वो गयती कि हम दोनों बहुत अलग अलग है पर एक साथ जब वो होते हैं तो अच्छी तरीके से एंजॉय करते हैं वापस आते आते लुसी का पेर फिसल किया उसे चोटा गई थी तो ल उन्हीन किश्ञे ने कहा कि क्या मैं उसे मिल सकती हुं लुसी इस पर बहुत जाएगा कि उसने कहा कि अब मुझे काम पर चोड़ तो देती हैं पर अभो क्योर्यास थी है तेजि उससे चुपा क्या रहा है वो डेरेकलि तेजी के घर पर आकर उसकी कबर्ण में उसकी सारी लड़की की नाम की फाइल थी जिसमें उसकी सारी फोटोस थी इससे हो जारा डिस्टाब हो गए तब यू पर पहुच जाता है लूसी ने कहा कि लड़की कोन ़ूसी ने पूचा कि क्या हुआ था था दीं मुझे छोड़ कर चली कि और फिर वापा से नहीं आए जब मैं तुम से मिला तो उसके बारे में मैंने सोचना छोड़ दिया था लुसी तेजी को sorry कहे दिया कुछ दिन बाद लुसी लिली को लेकर तेजी से मिलने के लिए आई तेजी बुछता है क्या हम सब कही पर जा सकते हैं लिली इसके लिए excited हो के और यह अलग-अलग places घुमते हैं लिली न कहा कि मैं कार्ट से किरा देख कर लोगों का future भी प्रिडिक कर सकती हूं उनका पाल्म रिट करकर भी उसे future पता चलता था लुसी का हाथ देखकर हो गयती है मुझे इसमें accident, death इस टाइप की event से दिख रहे हैं अचानक से हो कुछ अलग दिखती है और इसके expression change हो गए थे अगली सुब आउट ने पर लीली ने कहा कि कल रात मुझे बहुत ही अच्छे से नीन आई लुसी ने कहा कि अत्कवेक की वज़े से जरा disturb हुआ था लीली इसके बारे में पूरी तरीके से भूल गई थी जब अत्कवेक हुआ था तब वो सोई हुई नहीं थी पर फिर भी इसके बारे में भूल चुकी थी यह बात लुसी को जड़ा अजीव लगी लुसी एक दिन टेजी से पुछती है क्या हम क्लब में जा सकते हैं वहाँ पर मेरे फ्रेंड भी होंगे तेजी बीज बात के लिए मान गया तो लुसी अपने एक फ्रेंड से बात कर दिया करती है कि कुछ हुआ ही नहीं पार्टी में हम देख सकते कि लिली और दिजी एक दूसरे के साथ डान्स कर रहे थे इन दोनों का करीबान है लुसी को अच्छा नहीं लगता इसके बारे में उसने टेजी को गफ्रेंट किया तो तेजी झायता है कि लिली के बहुत अच्छी ड तो उसके फादर ने मुझे एक ट्रिंग दिया फ्रेंड ज़रा बाहर गई थी तो फ्रेंड के फादर ने लुसी का फाइदा उठाया तेजी को इस सुनकर बहुत ही भुरा लगता है लुसी गहती कि उसके बाद में प्रेगनंट हो गई थी ये बाद मेंने जब फ्रेंड के फादर को बता है तो उन्होंने सुसाइड कर ली बाद में लुसी को बता चला था कि वो अच्छोल में प्रेगनंट नहीं थी ये सब सुनकर तेजी उसे सहारा देता है Lucy को इसी वज़े से लगता है कि जहाँ पर भी हो जाती है वहाँ पर date और accident उसे follow करते है यामा मातों की date के लिए वो अपने आप कोई जिम्मेदार मानती है एक weekend के लिली ने तेजी और Lucy को पूछा था तो इस पर वो चले जाते है वैसे तो तेजी हमेशा भीसी रहता था पर यहाँ पर आने के लिए रेडी था डिनर उपर ये सब लोग जब बात कर रहे थे तो लिली कहती है कि जब मैं नर्स थी तो लोगों को save करना यही मेरा mission था इसमें लोगों की date भी होती थी पर फिर भी वो सब को help करना चाहती थी लुसी और लीली में यही difference था लीली हमेशा हर एक चीज़ को positive लेती थी और लुसी हमेशा खुद को blame करती थी रात में लुसी को सबना आया कि तीनों मिलकर intimate हो रहे है इस बात से और disturb हो गई थी उसे लग रहा था कि तेजी और लीली एक दुसरे के करीब आ रहे है आज यह सब मिलकर trekking के लिए जाते है अजनक से लुसी की तबियत ज़रा खराब होने लग गई थी वो एक जगा पर race लेने के लिए रुकी और वही बस तो जाती है जब वो उठी तो उसके पास तेजी और लीली नहीं थे वो इस बात से बहुत ज़रा डिस्टरब हो गई जल्दी से नीचे उतर कर टाउन में आ जाती है उसने इन दोनों को एक केवी में देखा वोने गंफरंट करती है कहती है तुम दोनों मुझे ऐसे ही छोड़ कर आ गए थे तुम्हारे बीच चल क्या रहा है लीली ने कहा कि तुम्हारे शर्ट में हमने एक नोट डाला था लूसी को बुरा लगता है और यहां से वो भागने लग गई तेजी उसके पीछी बीचे कया तेजी उसे गले लगाता है कहता है कि सब कुछ ठीक है मैं तुम्हें बहुत प्यार करता हूँ जब इनकी ट्रिप खतम हुए तो स्टेशन पर तेजी ने लूसी को छोड़ दिया उसके एक चीज वापस रह गई थी तो फिर से आकर जब देखती है तो लिली और तेजी वहाँ पर फिर से मिले थे आज स्टेशी लिली की फोटो ले रहा था इससे कंफर्म हो गया कि उन दोनों में अफ़ेर चल रहा है ये सब जब लूसी पुलिस को बता रही थी तो कह दिये कि मैं ही गिल्टी हूँ फिर उसने आगे स्टोरी बताना कंटिन्यू किया लूसी का हार्ट ब्रेक हो गया था इसके बाद उसे इस सीटी में नहीं रहना था वो फिर से तेजी को देखने के ले गए पर वहाँ बर भी लीली बेटी हुई थी एक दिन लीली लूसी को सौरी कहने के लिए के पर लूसी उसे माफ नहीं करती लीली के जाने के बाद लूसी ने उसका पीछा किया इसी के बारे में फर्स टाइम पुलिस उसे पूछ रहे थे अब लूसी ने खुद कहा था कि वो गिल्टी है तो इस वाज़े से उसे वो अरेस्ट कर लेते हैं अगली दिन पुलिस को पता चला इस जो बॉड़ी उने मिली है ये लीली की नहीं थी अब फिर से पुलिस लूसी को बुछते हैं तुमने जो स्टेट्मेंट दिया ये गलत दिया एक्च्वल में हुआ क्या था लूसी कहती कि मैं चाहती थी कि लीली मज जाया और इसी वज़े से उसने अपने आपको गिल्टी बताया था वो कनफेस करती कि जब वो छोटी थी उसके ब्रदर और फ्रेंड्स मिलकर उसे पत्थर मार रही थे इस बात से लूसी को साओ गे और उने ब्रदर को उसने पुष्ट कर दिया पुष्ट करने की वज़े से उसके ब्रदर को चोटाई उसकी डेट हो गए सब लोगों ने लुसी को समझाया कि यह सिर्फ एक एक एकसिडेंट था पर लुसी को जिस तरीके से उसके पैरंस देखते थे तो उसे लगता था कि हमेशा उसे ही ब्लेम करते है ये बात हमेशा उसे खाय जाती थी और इसी वाज़े से घर छोड़ कर और जापान में आ गई थी पुलिस ओफिसर उसे समझाते हैं कि तुम सिर्फ गिल्ड में हो पर ये बात तुमें मर्डर नहीं पनाती है इसकी बात उन्हें लुसी को छोड़ दिया कुछ दिनों से तेजी भी कायब था उसके बाद लिली की फोटो स्टार्ट हो गई थी इन फोटोस की लास्ट में लिली की डेड़ बॉड़े की फोटो थी ये फोटो तेजी के घर में ही ली गई थी इसका मतलब है तेजी ने लिली को मार डाला जैसे कि हमें पता है कि लिली important event के बारे में भूल जाती थी शायद इसी वज़े से तेजी गुसा हो गया और उसने उसे मार डाला ये फोटो लेकर Lucy police station में गे पर आज रात वहाँ पर डिरेक्ट्टू नहीं थे इसके बाद वो घर पर आ जाती है पर वहाँ पर उसे तेजी दीखा तेजी वुशता है कि तुमने उन्हें क्या पता है Lucy कहता है कि मैंने कुछ भी नहीं पता है तेजी कहता है कि जल्दी से हम यहाँ से चले जाते है एक जगा पर नई लाइफ क्रेट करेंगे फिर से सब कुछ एकदम सही हो जाएगा उसे सौरी कहता है पर Lucy ने उसके साथ आने के लिए उसे मना कर दिया इस बात से वो बहुत ज़्यादा गुसा हो गया Lucy को मारने लग गया Lucy को मारते मारते एक काज भी तूट गया था Lucy यही काज लेकर डारेकल उसके हेड में डाल देती है इससे उसकी वही पर डेथ हो गये अब Lucy को फिर से और एक डेथ ने फॉलो किया था एक दिन वो अपने फ्रेंड कातो से मिलने के लिए उसे बताती है हमेशा डेथ मुझे फॉलो ही करते रहती है यामा मातो की डेथ के लिए उसके बारे में वोर्न करने ही वाली थी पर मैं भूल गई थी तो क्या इसका मतलब यह है कि मेरी वज़े सूस की डेथ हुई इन सब चीजों के लिए हम खुद को जिमेदार नहीं मान सकते हमारे हाथ में कुछ भी नहीं होता यह बात सुनने के बाद लूसी को रोना आ गया फाइनली अपने आपको उसने माफ किया था इसी लूसी के ट्रांस्वर्मेशन के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा मैं बहुत सारे मूवीज लेकर आते रहे तो तो प्लीज इसे चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल लूटिवेशन आपको नहीं मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूवीज के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये